नमश्कार दोस्तों आज मैं आपको इंसोम्निया की टॉप फाइब होमपैथिक मैडिसिन के बारे में चानकारी दूँगा और कुछ बाते बताऊंगा तो मैं डॉक्टर विक्रम आपको मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए सुरू करते हैं इंसोम्निया स्लीप लेस्मेस मतलब नींद ना आना मतलब जितनी आपकी इच्छा है उससे आपको कम नीद आ रही है जिसके कारण आपके अंदर एंग कमिल हो रही है बहुत ज्यादा छिछरा पन हो रहा है और बहुत-जादा इप्रैस्ट रहते जो आप काम करना चाहे रहे हैं दिन भर, वो अच्छे से आप नहीं कर पाते हैं। तो इस condition को हम insomnia बोलते हैं इस नहीं होता कि अगर कोई व्यक्ती पाच घंटे सो रहा है तो उसे हम insomnia बोले अगर वो व्यक्ती की इच्छा मतलब वो पाच घंटे सोने के बाद बिल्कुल फ्रेश महसूस कर रहा है उसे कोई problem नहीं हो रही है, बिल्कुल irritable नहीं हो रहा है और अच्छे से काम रहा है तो उसी insomnia की problem नहीं है लेकिन अगर किसी की 6 गंटे है और वो 5 गंटे सोब रहा है तो इसको हम insomnia बोलते हैं, दोस्तों insomnia के कारण बहुत सारे हैं, सबसे ज़्यादा जो important cause है वो है चिंता जो की बहुत ज़ादा होती हम सब को तो कभी किसी की चिंता कभी किसी की चिंता और ये चिंता को लेके हम बैट तक जाते हैं और बैट में जब हम सोने जाते हैं तो बहुत ज़ादा चिंतित रहते हैं और सोसते रहते हैं सोसते रहते हैं सोसते रहते हैं और फिर हमें इतना सोना चाहिए उतना नहीं सोते हैं और हमें इंसोमिया की प्रॉब्लम होती है अगर आप एंजायटी के सिकार हैं तो आपको नीम नहीं आती है प्रॉपर टाइम पे डिप्रेशन की प्रॉब्लम हो ना मत हो तो नहीं जाएगा यह नहीं जाएगा वो उल्सिस व्रशह दोस्तों कोई ऐसी बीमारी है आपको ज이äsके कारण आपको दःध बना रहता है जैसे ऑबाद की प्रव्लम है पेशनक को तो दर्ध के कारण उसे नीद नहीं आती वूमेंस में महिलाओं में मीनोपॉस के पहले मीनोपॉस में उन्हें नींद नहीं आती है यह थे आम कारण और मैं आपको एक अनुमानित आकड़ा दे रहा हूं जो की काफी जगह लिखा हुआ है कि लगभक सौ में से तीस आदमी को इंसोम्निया की प्रॉब्लम है तो इंसो इंसोम्निया की बताने जा रहा हूं और जो सेडेटिव अलोपैथिक मैडिसन है उनसे होमेपैथिक मैडिसन बहुत अच्छी होती है क्योंकि आपको आदत नहीं लगती है और साथी साथ जो मांसिक सिम्टम से मांसिक लच्छन है वो भी ठीक हो जाते हैं जैसे आप बहुत मैडसन है इसे लेने के बाद आपको बहुत अच्छी नीद आएगी गहरी नीद आएगी और चिंता भी आपकी खर्तम हो जाएगी तो बहुत अच्छी मैडसन है अगर आपका दिमाग बहुत तेजी से चलता है और जैसे आप लेटते हैं तो और तेजी से चलने लगता है तो पैसी फ्लोटा का उप्योग जरूर करना चाहिए तो पाइसी फ्लोरा हमेशा। हमेसा आप मदा टेंचर में यूज़ करें, अगर आपको नेन न की न क form आए तो पैसी फ्लोरा मदा टेंचर आप इन में कम से कम दो बढार ले। एक बार आप दो पहर में लें, 20 बूंद आधे कप पानी में डालके उसे पीएं, आधा कप पानी लें, पैसी फ्लोरा मदर टेंचर, 20 बूंद डालें, उसे आप दो पहर में पी लें, और रात में लगबग 30 से 40 बूंद पैसी फ्लोरा मदर टेंचर, आप वही आधे कप पान है क्योंकि अगर आपको बहुत ज़्यादा नीद आती है तो आप कॉफी पीते हैं लेकिन होमेपैथी में इसका जस्ट टोल्टा है अगर आपको नीद नहीं आती है तो आपको कॉफिया कुड़ा जरूर यूज करना चाहिए बहुत ज़्यादा आपका दिमाग चलता है अब आपका दिमाग रेस्ट नहीं कर रहा है तो कॉफिया कुड़ा बहुत ही एफेक्टिव मैडसेन है और आप बहुत हैं जैसे लेकर लाइट जल रही है यह कहीं से आपको आवा जाती है तो तुरंत आप उठ जाते हैं या एकदम से किसी ने गेट खोल दिया तो गेट क आवास तक से आप उठ जाते हैं तो कॉफिया कु रुड़ा बहुत ही एफेक्टिव मैडसेन है दूस्तों कॉफिया को आपको 200 पूटेन्सी में यूज करना है इंसुम्निया की प्रभ्लम है और क्रॉनिक इंसुम्निया की प्रभ्लम है मतलब आपको बहुत सालों से चार महिने तक लीजेगा तो एक बहुत ही effective medicine है insomnia के लिए sleeplessness के लिए achyologia या फिर आप achylasia भी इससे बोल सकते हैं बहुत ही effective medicine है खासकर women's के लिए females के लिए अगर महिलाएं हैं और वो बहुत जादा सोसती है mostly hysteric हो गई है एकदम से चिर्शिडापन बहुत जादा चिर्शिडापन दिमाग में बहुत जादा thoughts आना एक बहुत जादा irritable होना और चिर्शिडापन जाना किसी के उपर रात में दिन भर सोसते रहना और दिमाग में चीजें बिलकुल चलते रहना जिसके कारण बिलकुल भी नीद ना आना जैसे आप लेटते हैं दिमाग में बहुत सारी चीज़े चलती है ये क्यों हो रहा है ये क्यों हो रहा है ये हो ऐसा क्यों हो रहा है कोई कुछ कर तो नहीं देगा कुछ हो तो नहीं जाएगा ये सब दिमाग में बहुत सारी चीज़ अगर चलती है और खासकर वूमेंस के अं ठेटी दो भून डिरेक्टली टंग में आप डालें सुबह और शाम को बहुत ही अच्छी मैडिसेन थोड़ी से रेयर हैं मिलने में तकलीफ होगी लेकिन अगर वूमेंस को प्रॉब्लम है और लच्छन मिल रहे हैं तो जरूर दीजिए टॉफ फाइव में से टॉफ फॉर मै और सेन अगनीश्यव दूस्तों इगनीश्यव मैं बहुत ज्यादा यूज करता हूं इंसोम्निया के केसज में क्योंकि लच्छन इसके बहुत ज्यादा मिलते हैं लच्छन क्या है कि आपके घर में कुछ ऐसा हो जाए जो आपको एकदम से दिमाग में घूमता रहा है जैस जिसके कारळ फेента और जिसके कारे अंसयेटी और इन्सोम्णिया की प्रपल्लम हो और रात में आपके दिमाग में वही एक घटना वही एक बान धिमाग में घुमती रहे घूमती रहे तो इगनीश्या बहुत ही effective medicine है जरूर आपको insomnia में यूज करना चाहिए इगनीशिया आपको 200 potency में यूज करना है और दो बुंद रात में लेना है लास्ट में एक medicine rescue remedy इसके बारे में आप सभी जानते हैं ये batch flower medicine है न हम पैथी में बहुत सारे doctors use करते हैं insomnia के लिए आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चलें आपका दिमाग restless हो मतलब सोसता रहे सोसता रहे और एकड़म से आपके आसपास कोई ऐसी घटना हो जाए जिसकी बाते जो है वो चलती रहें rescue remedy मानसिक बीमारियों के लिए बहुत ही effective medicine है ये मानसिक संतुलन को बनाये रखती है साथी साथ ये मानसिक relaxation देती है mental relaxation देती है और mental relaxation होगा तो आपको नीन आएगी इसलिए rescue remedy remedy जरूर यूज करना चाहिए rescue remedy 30 CH potency में दो बुंद सुबह, दो बुंद दो पहर में और दो बुंद रात में दोस्तों लास्ट में मेरा conclusion अगर आपको insomnia की problem हो तो जरूर आप पैसिफोरा mother tincture यूज करें 20 बुंद दो पहर में और 40 बुंद लगवक रात में आधे कप पानी के साथ इसका सेवन करें बहुत ही effective medicine है साथ में rescue remedy 30 दो बुंद सुबह, दो पहर, शाम, साथ में anxiety depression की problem है तो medicine कम से कम दो से तीन महिने जरूर यूज करेंगा जब पुरी तरीके से ठीक हो जाए तो धीरे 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 इसको बंद कर दीजिए तो आशा करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा अगर अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो के नीचे एक लाइ 折ू की और किस तरह की उertे बिमारी है तो मेरे शनल में जाकी बिमारे के बारे में जान सकते ऊथिक मैडिस के बारे में जान सकते हैं तो पर्शने फिस्स outside अक्रिए कर आपकर इसे जबहां हैक दूस्तों करें aparece Infal भार धन्यवाद, thank you so much, buddy.